Hello guys, welcome back to my channel. Guys, इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपने हेल्थ आईडी जनरेट करी है और हेल्थ आईडी को अपने आधार कार्ड से आपने बनाया है और इसको जब आपने डाउनलोड करा है तो उसके अंदर profile photo मिसिंग आ रही है। तो जिस तरह से आप जैसे स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो, मैंने एक हेल्थ आईडी जनरेट करी है और यहाँ पे आ, मैंने आधार कार्ड से रजिस्ट्रेशन करा था। उसके बाद में देखिए यहाँ पे profile photo वो नहीं आई है जो आधार कार्ड में है, बिल्कुल ब्लैंक आई है। तो आप अपनी हेल्थ आईडी के अंदर photo कैसे ला सकते हैं, इस वीडियो में आपको पूरा बताने वाला हूँ। तो जब आप इसको पहली बार डाउनलोड करते हैं तो आपके जो हेल्थ आईडी है उसके अंदर हो सकता है कि photo आए या नहीं भी आए। अगर photo नहीं आती है तो आप उसको कैसे ला सकते हैं। तो उसको अगर आपको लाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, वापस हेल्थ आईडी की वेबसाइट के ऊपर जाना पड़ेगा। यहाँ जाने के बाद में सबसे ऊपर ऑप्शन दिया हुआ लॉगिन का, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपको हेल्थ आईडी से लॉगिन करना है। जो भी आपने हेल्थ आईडी बनाई है वो आपको यहाँ पे डालनी है। ईयर ऑफ बर्थ डालना है कि कौन सी ईयर के अंदर आपका बर्थ था, तो वो आपको यहाँ पे डालनी है। I am not a robot पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद में जो भी कैप्चा पूछा जाता है गूगल का, जैसे यहाँ पे ट्रैफिक लाइट्स को पूछ रहा है तो यहाँ पे आप यहाँ इस इमेज में जो भी ट्रैफिक लाइट्स आ रही है उनको आपको सेलेक्ट करके यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अगर वो गलत हो जाता है तो फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि यहाँ पे चिमनीज कौन कौन सी है, तो वो चिमनी को आपको वेरीफाई करना होता है। तो चिमनीज मैंने वेरीफाई कर ली है। क्वेश्चन सेम ही होते हैं ज़्यादातर। अब यहाँ पे देखिए वापस से आपको रोबोट के लिए पूछा जाता है तो वापस से इस पर आपको क्लिक करना है। एक बार और फिर से पूछा जाएगा। यहाँ पे जो भी माउंटेन्स और हिल्स आपको दिखाई दे रही है उस पर आपको क्लिक करना है। ये वेरीफाई हो गया। इसके बाद में आप दो तरीके से लॉगिन कर सकते हैं, आधार ओटीपी से या मोबाइल ओटीपी से। मोबाइल ओटीपी मीन जो आपने मोबाइल नंबर दिया था उससे आप लॉगिन कर सकते हैं। मोबाइल पे ओटीपी आएगा वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। इसके बाद में लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पे आपने क्लिक कर दिया। उसके बाद में देखिए ये आपकी आ गई हेल्थ आईडी। अब आपको इसको अपडेट करना है। यहाँ पे आपकी profile photo आ रही है, इसको आपको अपडेट करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे यहाँ पे राइट पे क्लिक करेंगे माय अकाउंट के अंदर। यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया हुआ है एडिट प्रोफाइल का, इस पर आपको क्लिक करना है। एडिट प्रोफाइल पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए पिक्चर के ऊपर आप क्लिक करिए, क्लिक पिक्चर के ऊपर माउस लेके जाइए, या आप अगर मोबाइल से कर रहे हैं तो आप उस पर टैप करिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको पिक्चर को आपके जो भी कंप्यूटर है या मोबाइल उससे आपको अपलोड कर लेनी है। अभी मैं ये दूसरी पिक्चर अपलोड करके बताता हूँ, इसको डाउनलोड करके बताऊँगा। इस पर आपको ओपन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। देखिए प्रोफाइल पिक्चर अपडेट हो गई है यहाँ पे। अब मैं इसको डाउनलोड करके बताता हूँ हेल्थ आईडी को, इसको ओपन करके बताता हूँ आपको। तो देखिए हेल्थ आईडी डाउनलोड हो गई है मेरी और वो profile photo भी यहाँ पे आ गई है। तो इस तरह से अगर आपकी हेल्थ आईडी आपने बनाई है और उसके अंदर photo नहीं आई है तो आप लॉगिन करके जिस तरह से मैंने आपको प्रोसेस बताया है उस तरह से आप अपनी profile photo को अपडेट करिए। उसके बाद में फिर से डाउनलोड करिए, आपके हेल्थ आईडी के अंदर photo आ जाएगी। अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिखिए। वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करिए। Thank you.